Hello friends, Allmartz में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर से दबाइएगा, जिससे आपको लेटेस्ट कंपनीज के वीडियोस की जानकारी सबसे पहले मिल सके।
नाइनटीन नाइंटी सिक्स में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने प्राइमरी डीलर सिस्टम की शुरुआत की थी और इसको शुरुआत करने का मेन ऑब्जेक्टिव ये था कि गवर्नमेंट सिक्योरिटीज मार्केट थी ना, उसके इंस्टीट्यूशनल इंफ्रास्ट्रक्चर को स्ट्रेंथ प्रोवाइड करना। उस समय छह एंटिटीज को ये गारंटेड किया गया था लाइसेंस। उन्हीं में से एक कंपनी के बारे में आज हम लोग जानने वाले हैं। सबसे पहले इसका मार्केट कैप देखिए, एक हज़ार एक सौ बावन पॉइंट नौ छह करोड़ पे चल रहा है। कंपनी का आर ओ ई ट्रैक रिकॉर्ड भी दिखाया तो इक्कीस पॉइंट दो नौ परसेंट पे मेंटेन करते आ रहा है और पिछले तीन सालों का सी ए जी आर रिटर्न दिखाया तो अड़तीस पॉइंट ज़ीरो दो परसेंट का दिया है, जो कि बहुत ही अच्छा है। अगर इस कंपनी के कुछ अचीवमेंट्स या रिकॉग्निशन दिखाया जाए तो बहुत ही काबिल तारीफ है। ये पहली कंपनी थी जिसने प्राइमरी डीलरशिप का सर्टिफिकेशन प्राप्त किया था और इसके अलावा प्राइमरी डीलर में ये पहली ऐसी कंपनी थी जो I P O भी लेके आई थी और अभी लिस्टेड भी हो चुकी है। और ये कंपनी पहले ऐसी कंपनी थी जो क्राइसिल रेटिंग से पी वन प्लस रेटिंग प्राप्त किया था अपने शॉर्ट टर्म बोरोइंग प्रोग्राम के लिए। दो हज़ार पाँच दो हज़ार छह में इसका कंपनी का टर्नओवर दिखाया तो तिरेपन हज़ार तीन सौ नब्बे करोड़ पहुंच चुका था। सबसे पहले आप इस कंपनी के कुछ प्रीवियस डाटा देखिए, बहुत ही कमाल के डाटा है। मार्च दो हज़ार सत्रह में नेट प्रॉफिट यहाँ पे एक सौ सरसठ पॉइंट एक सात करोड़ का जनरेट किया था इसने। मार्च दो हज़ार अठारह में एक पॉइंट चार एक करोड़ हुआ है, काफी नीचे हो गया था। लेकिन मार्च दो हज़ार उन्नीस में फिर से कमबैक करते हुए बावन पॉइंट आठ छह करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट किया है। मार्च दो हज़ार बीस में एक सौ छियासी पॉइंट तीन पाँच करोड़ हो गया और मार्च दो हज़ार इक्कीस में चार सौ चौवन पॉइंट एक दो करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट किया। बहुत ही भयंकर कमबैक किया इसने, देख सकते हैं फ्रेंड्स। तो चलिए इसके पैरामीटर्स भी देख लेते हैं हम लोग। नंबर ऑफ शेयर्स यहाँ पे अठारह करोड़ है, P E ratio ग्यारह पॉइंट दो पाँच और P B ratio zero point eight four, face value rupees ten पे, डिविडेंड यील्ड यहाँ पे पंद्रह पॉइंट छह एक परसेंट का देता है, जो कि बहुत ही भयंकर है, देख सकते हैं। Book value seventy six point five six rupees पे चल रहा है। ऑपरेटिंग रेवेन्यू अभी इसके पास एक हज़ार सत्तावन पॉइंट सात वन करोड़ का है। अर्निंग पर शेयर यहाँ पे five point seven zero rupees पे है। सेल्स ग्रोथ दिखाया तो चौदह पॉइंट दो पाँच परसेंट पे चल रहा है। R O E thirty eight point five zero percent पे है और R O C eight point three four percent का देता है। प्रॉफिट ग्रोथ भी दिखाया तो एक सौ तैंतालीस पॉइंट छह आठ परसेंट पे चल रहा है अभी। ये company basically wholly owned subsidiary company है पंजाब नेशनल बैंक की, जिसको शुरुआत किया गया था पचास करोड़ के पेड अप कैपिटल के साथ और ये मिनिमम कैपिटल रिक्वायरमेंट भी है प्राइमरी डीलर को प्राप्त करने के लिए। इस प्राइमरी डीलर का नाम है pnb gilts, जिसको टेंथ फरवरी नाइनटीन नाइंटी एट को सर्टिफिकेट मिला था आर बी आई के द्वारा, जिसके द्वारा वो नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी जैसे बिजनेस को कर सके। तो देखा जाए तो इस कंपनी के majority of stakes Punjab National Bank के पास है, जो कि देख सकते हैं चौहत्तर पॉइंट ज़ीरो सेवन परसेंट का स्टेक इसका होल्ड किया हुआ है। तो ये nbfc कंपनी है, तो आप समझ ही गए होंगे कि कौन कौन से प्रोडक्ट एंड सर्विसेज ऑफर करने वाला ये हमें।
तो देख लेते हैं, ट्रेजरी बिल्स हो गया, central government debt securities provide करता है, ये स्टेट गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को देखता है, पी एस यू बॉन्ड्स हो गया, इंटर कॉर्पोरेट डिपॉजिट्स हो गया, सी एस जी एल अकाउंट्स देखता है, मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट्स हो गया, merchant banking, mutual fund distribution, investment या ट्रेडिंग इन इक्विटी या इक्विटी डेरिवेटिव्स को भी ये प्रोवाइड करता है। और इसके अलावा ये एडवाइजरी सर्विसेज को भी ऑफर करता है अपने क्लाइंट को, जिससे ये उनके पोर्टफोलियो में गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को मैनेज कर सके।
अब चलिए इसका शेयर मार्केट का परफॉर्मेंस भी देख लेते हैं।
अभी इसका price sixty four point zero five rupees पे चल रहा है। डे का range sixty three point nine zero rupees से लेकर sixty five point four zero rupees का मूव किया था और fifty two week high low दिखाया तो thirty nine point eight zero rupees का इसने लो बनाया और ninety four point six five rupees का इसने हाई दिया है। वॉल्यूम देख सकते हैं two lakh eighty two thousand के अप्रॉक्स में है। तो चलिए इसका फाइनेंशियल भी देख लेते हैं। दिसंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी में देख सकते हैं थ्री ट्वेंटी टू का सेल्स जनरेट किया था इसने और वन सिक्सटी सेवन का नेट प्रॉफिट यहाँ पे हुआ है। मार्च ट्वेंटी वन में वन एटी फोर का सेल्स हुआ है और नेट प्रॉफिट यहाँ पे निगेटिव में चला गया माइनस फोर्टीन का। जून ट्वेंटी ट्वेंटी वन में सेल्स टू हंड्रेड फोर्टीन करोड़ का जनरेट किया इसने और नेट प्रॉफिट यहाँ पे फिर से पॉजिटिव हुआ है, थर्टी नाइन करोड़ का जनरेट किया है इसने। सितंबर ट्वेंटी वन में सेल्स टू सेवेंटी करोड़ का जनरेट किया है इसने और एटी टू करोड़ का नेट प्रॉफिट यहाँ पे जनरेट किया है, बहुत ही अच्छा देख सकते हैं यहाँ पे। दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी वन में टू सिक्सटी टू का सेल्स जनरेट किया था और यहाँ पे नेट प्रॉफिट थोड़ा सा निगेटिव में गया है, माइनस सिक्स करोड़ का निगेटिव दिखा रहा है इसमें। तो देखा जाए तो मिला जुला रिस्पॉन्स है इसका। तो चलिए इसका प्राइस चार्ट के एनालिसिस भी कर लेते हैं हम लोग। ये देखिए फ्रेंड्स, ट्वेंटी नाइन जनवरी टू थाउजेंड ट्वेंटी वन को forty three point six zero rupees पे हुआ करता था इसका प्राइस और यहाँ से इसका प्राइस में इंक्रीमेंट ही देखने को मिल रहा है। और अट्ठाईस मई के बाद देख सकते हैं बहुत ही भयंकर इंक्रीमेंट हुआ है, ऑलमोस्ट एटी नाइन रुपीज पे पहुंच चुका थे तीन जून टू थाउजेंड ट्वेंटी वन तक आते आते। फिर यहाँ से थोड़ा सा फॉल डाउन होने के बाद अभी इसका प्राइस देखा है तो सिक्सटी फोर रुपीज के अप्रॉक्स में मेंटेन किया है और पिछले एक साल में इसने forty six point nine zero percent का रिटर्न दे दिया है। तो चलिए इसका ओवरऑल परफॉर्मेंस भी देख लेते हैं हम लोग। जैसे कि देख सकते हैं फ्रेंड्स, ट्वेंटी सेवन सितंबर टू थाउजेंड को इसने इलेवन रुपीज से शुरुआत की थी और इसके चार्ट के पैटर्न से आप समझ ही सकते हैं ज़्यादातर इसका प्राइस थर्टी रुपीज के अंडर में ही मूव किया है। टू थाउजेंड सेवनटीन एटीन में इसने फिफ्टी एट रुपीज के अप्रॉक्स में पहुंचा था प्राइस, लेकिन वापस से देख सकते हैं लॉकडाउन के समय ये ट्वेंटी फोर रुपीज के अप्रॉक्स में पहुंच चुका था। तो देखा है तो अभी ऑल टाइम हाई पे चल रहा है फ्रेंड्स। तो देखा है तो अभी भी सुनहरा मौका है फ्रेंड्स इसमें इन्वेस्ट करने का, क्योंकि इसका परफॉर्मेंस अभी बेहतरीन होता जा रहा है और इसने maximum return three fifty six point six eight percent का दिया है। स्टॉक का रैंक नाइन फिफ्टी नाइन पे है और स्टॉक की वॉलेटिलिटी थ्री पॉइंट वन five के मल्टीपल में चल रही है। इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न में देखा जाए तो टोटल प्रमोटर्स होल्डिंग यहाँ पे seventy four point zero seven percent पे है और mutual fund holding other domestic कुछ भी नहीं है यहाँ पे। फॉरेन इंस्टीट्यूशन यहाँ पे zero point six zero percent का दिखाया जा रहा है। इसके बाद ज्यादातर रिटेल एंड अदर पार्टीज है twenty five point three three percent पे, जिसमें से रिटेल इन्वेस्टर्स हो गया आपका sixteen point eight seven percent और अदर पार्टीज हो गया आपका eight point four six percent. तो चलिए इसका इन्वेस्टमेंट चेकलिस्ट देख लेते हैं। इंट्रिंसिक वैल्यू देखा जाए तो current price is less than the intrinsic value है, तो अभी भी मौका है फ्रेंड्स, अभी भी इसका प्राइस बढ़ सकता है। रिटर्न वर्सेस एफ डी से अच्छा रिटर्न जनरेट किया इसने। डिविडेंड रिटर्न तो बहुत ही अच्छा देता है फ्रेंड्स। एंट्री पॉइंट अभी भी गुड टू कंसीडर कर सकते हैं आप और नो रेड फ्लैग जोन में भी आती है कंपनी, तो ये भी बहुत ही प्लस पॉइंट है। तो देखा है तो अभी भी सुनहरा मौका है फ्रेंड्स इसमें इन्वेस्ट करने का, क्योंकि इसका परफॉर्मेंस अभी बेहतरीन होता जा रहा है।
कोई भी इन्वेस्टमेंट डिसीजन लेने से पहले खुद भी रिसर्च कीजिएगा या तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह लीजिएगा। सो फ्रेंड्स, जाने से पहले लाइक शेयर एंड कमेंट के साथ फॉलो जरूर करें चैनल को।